Daily editorial analysis से संबंधित इस वीडियो में आपका स्वागत है। ये रहा आज का एडिटोरियल जिसे लिया गया है दी indian express से, और इस एडिटोरियल का शीर्षक है रेड सी टर्बुलेंस। और यह एडिटोरियल जीएस पेपर टू में इंटरनेशनल रिलेशंस के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण है। सबसे पहले इससे संबंधित सवाल सवाल है यहाँ पर कि इजराइल हमास युद्ध के बीच लाल सागर में उपजी परिस्थितियों की समीक्षा करें। अब इस एडिटोरियल पर जाने से पहले हमें कुछ चीजों को समझना काफी जरूरी है, मतलब कुछ अवधारणाएं पूरी तरह से क्लियर होनी चाहिए। एक बार बार बात होती है पश्चिम एशिया के देशों की, तो पश्चिम एशिया के जो देश होते हैं इन्हें कभी-कभी मध्य पूर्व और खाड़ी क्षेत्र भी कहा जाता है। और इसमें कौन-कौन से देश शामिल हैं तो जरा आप यहां पर जो नाम लिखे हैं उस पर भी नजर डाल लीजिए। और यहाँ ये जो मैप में दिया गया है ये सारे के सारे जो देश हैं वो पश्चिम एशिया के देश हैं। अफगानिस्तान से शुरू होकर लीबिया तक और तुर्की से शुरू होकर हम यमन तक, ये जितने भी देश हैं सबके सब पश्चिम एशिया के देश कहे जाते हैं या मध्य पूर्व के देश कहे जाते हैं या खाड़ी क्षेत्र के देश भी कहे जाते हैं। उसके बाद बात होती है लाल सागर की। तो जो लाल सागर है वो देखिए कहा, एक तो स्वेज नहर से, यहां पर स्वेज नहर, तो स्वेज नहर से बॉब अल मंदेब जल डमरू मध्य जो कहां पर है, जो यहां पर इस इलाके में है, इसमें जरा ध्यान से देखिएगा, है ना। और वहां से लेकर ये गल्फ ऑफ अदन या अदन की खाड़ी तक फैला हुआ है। तो हम रेड सी में क्या देख रहे हैं, ये है भूमध्य सागर। तो भूमध्य सागर और अरब सागर को जोड़ने वाले एक माध्यम के रूप में लाल सागर काम करता है। मतलब कि जो लाल सागर है यह वैश्विक व्यापार को सक्षम बनाने वाले सबसे महत्वपूर्ण समुद्री मार्गों में से एक मार्ग है। फिर अगर हम आगे देखते हैं तो बात आती है हूथी की, जहां कभी कभी हौथी भी लिखा रहता है। तो अगर हम हूथी की बात करें तो ये मुख्य रूप से कहां पर स्थित है, ये स्थित है यमन में। यमन एक मुस्लिम राष्ट्र है और इस मुस्लिम राष्ट्र में शिया और सुन्नी दोनों रहते हैं। ये अलग बात है कि सुन्नियों की तुलना में जो शियाओं की संख्या है वो काफी कम है। इसी कारण शियाओं ने अपनी आवाज को मजबूत करने के लिए 1990 में एक संगठन बनाया और इस संगठन को बनाया हुसैन अल हुथी ने, और इनके नाम पर ही इसका नाम पड़ा हुथी संगठन। और इसके गठन का मुख्य उद्देश्य था 1990 में उस समय के राष्ट्रपति अब्दुल्ला सालेह के भ्रष्टाचार से लड़ना। धीरे धीरे यह संगठन मजबूत होता चला गया और उसके बाद 2004 में घटना यह घटी कि जो इसके संस्थापक हैं उसकी हत्या कर दी गई यमन की सरकार के द्वारा। तो फिर इन्होंने और जबरदस्त तरीके से रिटेलिएट करना शुरू किया और इतने मजबूत हो गए अगले 10 साल में कि 2014 में हूथियों ने यमन का यह जो प्रांत है सना, इस प्रांत पर अपना अधिकार कर लिया। और इस प्रांत की अगर भौगोलिक स्थिति की बात करें तो यह रेड सी से सटा हुआ है। जो हूथी हैं या हूथी विद्रोही हैं ये अमेरिका और इसराइल को अपना दुश्मन मानते हैं। ईरान के हिजबुल्लाह और जो फिलिस्तीन के हमास है उसको ये अपना समर्थन देते हैं। यहां पर यह बात हुई है कि जब से इजराइल और हमास के बीच में युद्ध प्रारंभ हुआ है या उनके बीच संघर्ष में तेजी आई है, तब से हूथी विद्रोही भी लाल सागर में काफी सक्रिय हो गए हैं। और चूंकि हूथी भी शिया है, ईरान भी शिया है, इसलिए ईरान के द्वारा हूथियों की लगातार मदद की जा रही है। उसके बाद एक और महत्वपूर्ण तथ्य है, उस पर भी नजर डालते हैं, वह है ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्जियन। ये क्या है? यह अमेरिका के नेतृत्व में शुरू किया गया एक बहुराष्ट्रीय सैन्य अभियान है और इस ऑपरेशन का उद्देश्य या इस सैन्य अभियान का उद्देश्य है लाल सागर, बाब अल मंदेब, अदन की खाड़ी में समुद्री यातायात की सुरक्षा को सुनिश्चित करना। और इस बहुराष्ट्रीय सैन्य अभियान का जो गठन, इसकी शुरुआत अभी दिसंबर 2023 में ही की गई है, एकदम से लेटेस्ट है। और इस ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्जियन में Bahrain, Canada, France, Italy, Netherland, Norway, Seychelles, Spain, UK और यूएस की नौ सेनाएं शामिल होंगी, जैसा कि अमेरिका का कहना है। अब हम आते हैं संपादकीय पर। देखिए, जब से इजराइल और हमास के बीच में वार या युद्ध प्रारंभ हुआ है, तब से इस लाल सागर क्षेत्र में हूतियों के द्वारा जो कार्रवाई है या जो आक्रमण है वह लगातार बढ़ता चला जा रहा है। पश्चिमी एशिया का यह जो सबसे व्यस्त व्यापार मार्ग है, या व्यस्त व्यापार मार्ग अभी काफी डिस्टर्ब चल रहा है। नवंबर के मध्य से यमन के बड़े हिस्से पर नियंत्रण रखने वाले इन हूथी विद्रोहियों के द्वारा लाल सागर में जहाजों पर ड्रोन और मिसाइलें दागी जा रही है। जैसा कि हमने पहले भी कहा कि इन हूथी विद्रोहियों को ईरान का समर्थन प्राप्त है और हूथी विद्रोही के द्वारा जो लगातार लाल सागर में हमले किए जा रहे हैं उसका उद्देश्य है हमास के साथ एकजुटता को दिखाना। लेकिन अब मामला यहां तक बढ़ गया है कि पहले जहां हूथी इजराइल से संबंधित जहाजों को अपना निशाना बनाते थे, वहीं अब निशाना दूसरे देशों के जहाजों को भी या जो उनके मालवाहक जहाज हैं उनको भी बनाया जा रहा है। वह कैसे? तो इसमें देखिए कि पिछले चार दिनों में भारत से संबंधित दो वाणिज्यिक जहाज प्रभावित हुए हैं। एक घटना है तेईस दिसंबर की, जब एमवी कैम्प प्लूटो, जो कि एक लाइबेरियाई ध्वजांकित है, मतलब उस पर लाइबेरिया का ध्वज है, जापान का स्वामित्व वाला है और नीदरलैंड के द्वारा इसका संचालन होता है और इस पर बड़े पैमाने पर भारतीय चालक थे, को एक हमले का सामना करना पड़ा। उसके कुछ घंटों के बाद 25 भारतीयों के साथ एमवी साईं बाबा दक्षिणी लाल सागर में ड्रोन हमले की चपेट में आ गया। अब यमन के इन विद्रोहियों का या हुथी विद्रोहियों का यह कहना है कि उन्होंने इस पर हमला नहीं किया, लेकिन अमेरिका के सेंट्रल कमांड का कहना है कि एमवी साई बाबा को हूथी युद्ध का सामना करना पड़ा, मतलब उस पर हूथियों ने हमला किया, जबकि एमवी केम प्लूटो ईरान से लॉन्च किए गए ड्रोन की चपेट में आ गया। अब अगर हम लाल सागर की बात करें तो भूमध्य सागर को हिंद महासागर से जोड़ने वाला या जो लाल सागर है, या दुनिया के जहाज कंटेनर यातायात का लगभग तीस प्रतिशत, व्यापार का बारह प्रतिशत और समुद्री पेट्रोलियम वाणिज्य का दस प्रतिशत है। मतलब इस लाल सागर के द्वारा यहाँ जो हमने यह संख्या देखी है या जो हमने मात्रा देखी है वो सारे के सारे यहाँ से संपादित होते हैं।
और अगर ये रास्ता बंद होता है तो फिर क्या होगा, जो जहाज है वो स्वेज नहर से नहीं जाएंगे। फिर ये अगर अफ्रीका की हम बात करें तो अफ्रीका के पश्चिमी भाग से होते हुए अफ्रीका का जो दक्षिणतम भाग है केप ऑफ गुड होप, उसके पास जाने के लिए सारे मजबूर हो जाएंगे। इसका मतलब है कि फिर से व्यापार, जब स्वेज नहर नहीं खुला था उससे पहले के जो युग में जो व्यापार चल रहा था या व्यापार मार्ग था, उस युग में विश्व चला जाएगा। अब ऐसा हो भी रहा है, कई शिपिंग कंपनियों ने अब इस तरह की लंबी यात्रा शुरू कर दी है। इससे यह होता है कि जो ईंधन की लागत है वो बढ़ सकती है, उसके अलावा वस्तुओं की डिलीवरी के दिन बढ़ सकते हैं, फिर जो आयातित वस्तुएं हैं और विशेष रूप से पश्चिमी एशिया से जो निर्यात किए जाते हैं तेल, तो उसकी कीमतें बढ़ सकती है। और ये सब कुछ भारत के लिए गंभीर समस्या है, क्योंकि भारत अपने अधिकांश तेल आपूर्ति के लिए इस क्षेत्र पर निर्भर है। और इसमें यह भी हो रहा है कि संघर्ष तेज होने से कच्चे तेल की कीमत भी बढ़ रही है। इजराइल हमास संघर्ष के शुरू होने के बाद से ही ब्रिटिश पेट्रोलियम ने लाल सागर के माध्यम से शिपमेंट को रोक दिया। इससे पेट्रोल या डीजल की कीमतें तेज हो गई हैं। और पिछले हफ्ते अमेरिका ने विद्रोहियों के हमले से बचाव के लिए एक बहुराष्ट्रीय नौसैनिक बल ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्जियन, जिसकी अभी हमने बात की हुई है, तो इसको शुरू किया है। अब इसके शुरू करने के बाद यह हुआ है कि डेनिश शिपिंग दिग्गज जो नाम है मर्स्क लाइन लिमिटेड, तो लाल सागर में वो फिर से अपने परिचालन को शुरू करने की योजना बना रहा है। लेकिन अमेरिका के नेतृत्व वाले इस ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्जियन से अभी भी कई देश नदारद हैं। सबसे बड़ी बात तो यहां पर है कि अगर हम मिस्र की बात करें जो स्वेज नहर से जुड़ा हुआ है, अभी के हालात में यह हो रहा है कि स्वेज नहर व्यापार में गिरावट आई है और इस गिरावट से मिस्र को नुकसान हुआ है। लेकिन मिस्र ने हूतियों के द्वारा किए जाने वाले हमले की एक जरा भी निंदा नहीं की है। बात करते हैं सऊदी अरब की। सऊदी अरब अगर सैद्धांतिक रूप से देखें तो यह हूती विद्रोहियों का दुश्मन है और उससे विपरीत सिद्धांत रखता है। लेकिन इधर कुछ महीनों से सऊदी अरब इस हूती विद्रोहियों के साथ शांति वार्ता को शुरू कर रहा है और चाहता है कि शांति वार्ता हो जाए। लेकिन उसके बावजूद भी अमेरिका के नेतृत्व वाले जो यह ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्जियन है वह इस संयुक्त सैन्य गठबंधन के समर्थन के मामले में अभी तक सामने नहीं आया है। तो अब यह स्पष्ट है कि लाल सागर से संबंधित जो जल क्षेत्र है वहां पर शांति की गुंजाइश तभी दिखती है जब इजराइल हमास संघर्ष रुकेगा। और अगर इजराइल हमास संघर्ष के आगे के दिनों में हम देखें कि यह रुकेगा, इसकी भी संभावना नजर नहीं आ रही है, क्योंकि इजराइल के प्रधानमंत्री का यह कहना है कि जब तक हमास के आतंकवादियों को समाप्त नहीं कर दिया जाएगा, उनका पूर्ण रूप से उन्मूलन नहीं किया जाएगा, तब तक इजराइल शांति से नहीं बैठेगा। मतलब कि अभी आगे आने वाले दिनों में इजराइल हमास संघर्ष जारी रहेगा और अगर यह जारी रहता है तो फिर हूती विद्रोही भी लाल सागर में सक्रिय रहेंगे और ईरान का अप्रत्यक्ष रूप से समर्थन होगा। तो इन सभी चीजों के बीच में वैश्विक व्यापार को काफी नुकसान पहुंचने की संभावना है। कुल मिलाकर यह वैश्विक जीडीपी को भी नुकसान पहुंचा सकता है और इससे भारत भी प्रभावित होगा, इसमें कहीं दो राय नहीं है। इस प्रकार डेली Editorial Analysis से संबंधित इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.